हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Satyendra Guru ji पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं मैथ के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न के बारे में जो simplification चैप्टर से लिया गया। मेरे दोस्त इसके लिए मैं बहुत आसान ट्रिक भी बताऊंगा। मेरे दोस्त हम आपको बता देता हूं, जितना भी question railway, N T P C, group D, A L P technician में पूछा गया ना, सारे क्वेश्चन को मैं इस वीडियो में लाने वाला हूं। ठीक है दोस्त, और आपके पास सामने देख रहे हैं ये पार्ट नंबर हमारा दो है, पार्ट नंबर जो हमारा एक है, एक वीडियो डाला हुआ है, आप सर्च करेंगे satyendra guru ji simplification trick, आपके सामने वो वीडियो आ जाएगा। अगर मेरे दोस्त आपने <clears throat> part number one को नहीं देखा तो हम यहाँ पे आई बटन में लिंक दे दे रहा हूँ, वहां से जाकर आप आराम से देख सकते हैं। ठीक है दोस्त, तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न संख्या एक से। प्रश्न संख्या एक आप लोगों के सामने है मेरे दोस्त, क्या है क्वेश्चन, ध्यान से देखिए। क्वेश्चन नंबर एक है, कर है अंडर रूट दो प्लस अंडर रूट दो प्लस अंडर रूट दो प्लस डॉट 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 करके इन्फिनिटी तक जाएगा का मान ज्ञात कीजिए। आपके सामने Group D दो हज़ार बाईस का क्वेश्चन। मेरे दोस्त मेरे भाई, इस वैरायटी के जब भी क्वेश्चन आपके नज़र के सामने आ जाए ना, तो आप आंख बंद करके भी सॉल्व कर सकते हो। कैसे? आपको ऐसा कंसेप्ट बता दूंगा कि जिंदगी में आपसे कहीं गलत होने वाला नहीं है। क्या करना, यानी रूट के भीतर में कितना है भाई, दो है। कितना है रूट के भीतर में, क्या है, दो है, तो इस दो को बाहर लिखेंगे। ठीक है, हम करेंगे क्या दोस्त, इस दो को ऐसे दो भागों में तोड़े, इस दो को ऐसे दो लगातार पदों में तोड़े कि गुना करने पर दो आ जाए, लेकिन वो लगातार होने चाहिए, उनके बीच में अंतर एक का होना चाहिए। जैसे इसको हम तोड़ सकते हैं एक गुना दो, एक के बाद दो आता है, दोनों लगातार भी हो गया। अच्छा, इन दोनों के बीच में गैप कितना है, एक का है, इसका मतलब सेटिस्फाइड हो गया। इस दो को ऐसे दो भागों में तोड़े कि गुना करने पर दो आना चाहिए, उनके बीच गैप वन का होना चाहिए। अगर यहाँ पे बीच में प्लस है तो ये बारह वाला आंसर दे देना, अगर माइनस होता तो ये छोटा वाला आंसर हो जाता, लेकिन इस क्वेश्चन में बीच में क्या है, प्लस, तो प्लस के लिए बारह वाला आंसर होगा दो। दो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा। उम्मीद है कि आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। ठीक है दोस्त, फिर से समझिए, नहीं समझे हैं चलो, बचपन में हम भी नहीं समझे थे दोस्त। यहाँ पर करना क्या है, रूट के भीतर में सब जगह दो है, इस दो को ऐसे दो भागों में तोड़े कि गुना करने पर दो आना चाहिए और उनके बीच गैप वन का होना चाहिए। जैसे एक गुना दो करेंगे दो आएगा, एक और दो के बीच में गैप वन का भी है, इसका मतलब सेटिस्फाइड हो गया, यानी लॉजिक लग गया यहाँ पर। अब करेंगे क्या, अगर बीच में प्लस है तो ये बारह वाला आंसर होगा, माइनस होता तो छोटा वाला, बीच में प्लस है तो बारह वाला आंसर, यानी कि आंसर बी होगा। हम उम्मीद करते हैं कि इस प्रश्न को आप बेहतरीन तरीका से समझ गए होंगे और आज के बाद पेपर में ऐसा क्वेश्चन कभी भी आएगा ना तो आप अच्छे से सॉल्व भी कर लेंगे। मेरे दोस्त अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करें। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ा जाए।
सवाल नंबर दो आप लोगों के सामने है, अंडर रूट तीस माइनस अंडर रूट तीस माइनस अंडर रूट तीस माइनस अंडर रूट तीस माइनस डॉट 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 करके इन्फिनिटी तक जाएगा। आपके सामने Group D दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन है, शिफ्ट सेकंड का क्वेश्चन है। मेरे दोस्त आपको करना क्या है, इसका आंसर क्या होगा, बीच में क्या है, रूट के भीतर में तीस है, तो ये तीस को ऐसे दो भागों में तोड़े कि गुना करने पर तीस आना चाहिए, उनके बीच गैप से एक होना चाहिए। तो इनको हम तोड़ सकते हैं दो भागों में, किन किन में, यानी पाँच गुना छः, पाँच गुना छः करेंगे छः पचे तीस हो जाएगा, और इन दोनों के बीच में एक का गैप भी है, इसका मतलब लॉजिक सेटिस्फाइड हो गया। अब देखो यहाँ पर बीच में क्या है, सब जगह माइनस है, देख रहे हैं, अगर सब जगह माइनस है तो ये छोटा वाला आंसर हो जाएगा पाँच, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। अगर आपके सामने बीच में प्लस होता तो हमारा आंसर छः होता। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई परेशानी नहीं। इस क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए होगा। हम उम्मीद करते हैं कि इस क्वेश्चन को आप बेहतरीन तरीका से समझ गए होंगे। आज के बाद ऐसा क्वेश्चन कभी भी आएगा ना तो आप अच्छे से सॉल्व भी कर लेंगे दोस्त। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ा जाए। सवाल नंबर तीन आप लोगों के सामने कर निम्नलिखित वर्गमूल का धनात्मक मान ज्ञात कीजिए। इस क्वेश्चन में तो ऑलरेडी बोल ही दिया है, एनटीपीसी दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन है, देखेंगे ध्यान से, दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन है कि नहीं, बिल्कुल है। यानी अंडर रूट छप्पन अंडर रूट छप्पन अंडर रूट छप्पन प्लस डॉट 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 करके इन्फिनिटी तक जाएगा, उनका मान बताना। आपको करना क्या है, कुछ नहीं, इस छप्पन को ऐसे दो भागों में तोड़े जिनको गुना करने पर छप्पन आ जाना चाहिए और उनके बीच अंतर एक का होना चाहिए और संख्या लगातार होना चाहिए। तो क्या करेंगे, सात गुना आठ कर देंगे, सात गुना आठ कितना हो जाएगा, छप्पन हो जाएगा। इन दोनों के बीच में गैप कितना का है, वन का है। अगर यहाँ पर क्या है, प्लस है, तो ये बारह वाला आंसर हो जाएगा। अगर माइनस होता तो छोटा वाला आंसर हो जाता। इस क्वेश्चन में प्लस है तो प्लस के लिए बारह वाला आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा सही। हम उम्मीद करते हैं कि इस प्रश्न को आप बेहतरीन तरीका से समझ गए होंगे। क्या किसी भाई को कोई दिक्कत है, परेशानी है, ये बताइए मेरे दोस्त, क्या कोई दिक्कत कोई परेशानी है, बताइए आप लोग, कोई दिक्कत कोई परेशानी, कोई परेशानी नहीं। हमने आपको क्या बताया, <clears throat> हमने आपको एक ही बात बताया दोस्त, यहाँ पर जो भी डाटा दिया गया है ना, इस डाटा को ऐसे दो भागों में तोड़े कि गुना करने पर इतना आ जाना चाहिए, वो संख्या लगातार होनी चाहिए और उनके बीच में गैप वन का होना चाहिए। तो यहाँ पर क्या करेंगे, सात गुना आठ करेंगे, सात गुना आठ छप्पन हो जाएगा। अगर प्लस है तो ये बड़ा वाला आंसर दे देंगे, माइनस होता तो छोटा वाला आंसर दे देते, प्लस है तो बड़ा वाला आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही। हम उम्मीद करते हैं कि इस प्रश्न को आप बेहतरीन तरीका से समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने चार नंबर दिया करें, निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। मेरे दोस्त आर आर बी एन टी पी सी दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन है, ध्यान से सुनेंगे। आपके सामने बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछा भी गया है, लेकिन इस क्वेश्चन को अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आपके लिए थोड़ा सा दिक्कत होगा। उसी क्वेश्चन को थोड़ा सा इसमें एडवांस रूप है या इसको आप टाइप दूसरा भी बोल सकते हैं। आपको करना क्या है, अंडर रूट दस प्लस अंडर रूट दो सौ इक्कीस प्लस अंडर रूट बारह प्लस अंडर रूट सोलह का वर्गमूल बताना है। मेरे दोस्त आपको करना क्या, ध्यान से सुनिएगा। इस जब भी इस वैरायटी के क्वेश्चन आ जाए तो आपको पीछे से सॉल्व करना होता है, ठीक है। आपको कहाँ से सॉल्व करना होता है, पीछे से। यहाँ पर कितना दिया है, सोलह दिया है, तो सोलह का वर्गमूल कितना होता है भाई, चार होता है, ठीक है। चार आके बारह में जुट जाएगा तो कितना हो जाएगा, सोलह। फिर से यहाँ तक इनका वर्गमूल निकल आएगा कितना, चार। ये चार आके दो सौ इक्कीस में जुट जाएगा तो दो सौ पच्चीस हो जाएगा। दो सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना आ जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। पंद्रह आके दस में जुड़ जाएगा कितना हो जाएगा, फिर से पच्चीस हो जाएगा। पच्चीस का वर्गमूल पाँच होगा। इस क्वेश्चन का सही जवाब पाँच, ऑप्शन नंबर हमारा बी होगा। हम उम्मीद करते हैं कि आप इस क्वेश्चन को बेहतरीन तरीका से समझ गए होंगे। नहीं समझे, नहीं समझे दोस्त, बचपन में हम भी नहीं समझे थे। चलो फिर से समझो। हमने आपको एक ही बात बताया, जब भी इस वैरायटी के क्वेश्चन आ जाए ना, आपको करना कुछ भी नहीं, आपको बिल्कुल यहाँ पर पीछे से सॉल्व करना है दोस्त, ठीक है। आपको करना क्या है, यहाँ पर सोलह है, सोलह का वर्गमूल कितना होता है, चार। ये बारह में चार आके जुटेगा तो ये सोलह, इनका भी वर्गमूल हो जाएगा चार। ये चार आके इक्कीस में जुटेगा तो दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस का वर्गमूल निकल के आएगा पंद्रह। ये पंद्रह आके इसमें जुटेगा तो ये हो जाएगा कितना, पच्चीस रूट के भीतर, पच्चीस रूट के भीतर। अब पच्चीस का वर्गमूल कितना, पाँच, ऐसे भी पाँच आएगा। आप जिस तरीका से चाहो उस तरीका से कर सकते हो, ठीक है दोस्त। चलो इस वैरायटी के एक क्वेश्चन और हम आपको बताते हैं, ठीक है दोस्त। यहाँ पर देखो इसी वैरायटी का एक क्वेश्चन और है, ये देखो Group D दो हज़ार अठारह में पूछा गया था। मेरे दोस्त आपको करना क्या है, यहाँ पर अंडर रूट एक सौ छियानवे प्लस रूट अंडर एक सौ सात प्लस अंडर रूट दो सौ चौदह है। <clears throat> यहाँ पर करना क्या है भाई, एक सौ छियानवे का वर्गमूल कितना होता है, चौदह होता है। बात समझ रहे हैं। ये चौदह एक सौ सात में जुटेगा तो कितना बनेगा भाई, चौदह एक सौ सात में जुटेगा तो एक सौ इक्कीस बनेगा, ठीक है। और एक सौ इक्कीस के ऊपर रूट चढ़ेगा तो इनका वर्गमूल कितना होगा, ग्यारह होगा। अब ग्यारह आके जुटेगा दो सौ चौदह में तो कितना बनेगा भाई, दो सौ पच्चीस बनेगा। और दो सौ पच्चीस के ऊपर भी रूट रहेगा, इनका वर्गमूल कितना होगा, पंद्रह। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। हम उम्मीद करते हैं कि आप इस क्वेश्चन को बेहतरीन तरीका से समझ गए होंगे। आप इस क्वेश्चन को बिना लेखे बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, उस तरीका से भी देखिए। आपने क्या करेंगे, एक सौ छियानवे का वर्ग कितना होता है, वर्गमूल कितना होता है, चौदह। चौदह के एक सौ सात में जुटेगा कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, एक सौ पच्चीस हो जाएगा, नहीं दो सौ पच्चीस हो जाएगा, नहीं एक सौ सात में जब आप चौदह के जोड़ेंगे कितना हो जाएगा भाई, एक सौ इक्कीस हो जाएगा। जी हाँ, एक सौ इक्कीस हो जाएगा। एक सौ इक्कीस का वर्गमूल ग्यारह, ग्यारह आके दो सौ चौदह में जुटेगा दो सौ पच्चीस हो जाएगा। दो सौ पच्चीस पंद्रह का वर्ग होता है। आप इस वैरायटी से भी सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है दोस्त, तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग सारे प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीका से समझ के होंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।